नमस्कार दोस्तों जेके सक्सेस पॉइंट के यूटूब चलने में आपका स्वागत है तो डेफेंट्स आज के इस वीडियो में हम जनरल साइंस के कुछ इंपोर्टेंट क्यूशन्स है वो पढ़ने वाले हैं यह सभी क्यूशन्स हैं डिपार्टमेंट और अटमिक अनर्जी की जो अभी अग्जाम्स होती हैं जैसे एन पीचेल हेवी बाटर बॉर्ड आईजी शी आर एन एफसी इस रोव वी एससी बी ए आर्सी एंचेल जो एनम उनके लिए बहुत इंपोर्टेंट रहने वाले यह इसका फोर्थ पार्ट है इससे पहले हमें इसकी तीन क्लासेज हैं वह पहले ही चैनल पर अपलोड की जा चुकी हैं अगर आपने अभी तक नहीं देखें तो अभी जाकर उनको देख सकते हैं जो इस वीडियो की डिस्क किरिया करने पर रंग का हो जाता है कोई लाल लिटमस पेपर है उसको जब चार के साथ हम किरिया करवाते हैं तो उसका कलर वह कैसा हो जाता है तो कैसा हो जाता है तो वह हो जाता है नीला क्या हो जाएगा लाल जो होता है लिटमस पत्र वह नीले में बदल जाता है अगर उ ए नील के नाम से आप जब इसको याद करेंगे तो जो अमल होते हैं वो नीले लिटमस पेपर को लाल लिटमस पेपर में चैंज करते हैं तो इस प्रकार से आप इनको याद कर सकते हैं किसमें अधिक्तम संख्या में प्रमानु मोजूद रहिगा तो चार रोप्सन है उनवे से बताकि कि किसमें सबसे अधिक संख्या में परमानु जो होते हैं एटम्स होते हैं वह परजेंट होते हैं तो किसमें होते हैं वह होते हैं 18 ग्राम CH4 में किसमें हो जाएंगे जो 18 ग्राम CH4 होता है मेथन होता है उसमें सबसे अधिक संख्या में परमानु है वह मौझूद और हमाय इसमें निमल लखीत में से कौंशी गैस जोलनसील है तो कौंशी गैस है चार ओसड़ों में से बताना कि कहुंशीड है जळवववववक obstival छलती है तो को हो जाएक हो hydrogen hydrogen gas होती है जलने में सहाइक गैस होती है अगले क्यूशन को देखते हैं अगला क्यूशन हमारे से में ओम को परतीक द्वारा निरूपीतिक किया जाता है जो ओम का नियम है आपने समय ने पढ़ाऊगा वी ब्राबर आई यार तो इसमें जो ओम जो होता है उसको किस परतीक द अगले क्यूशन को देखते हैं अगला क्यूशन इसमें वेक्यूम में परकास की गती मिटर परती सेकिंड है जो वेक्यूम जो होती है उसमें परकास की जो गती होती है यह हमें बताना है तो वेक्यूम ये परकास की जो गती होती है वो तीन गुणा दस की पावर आठ मिट पर्ति शेकर्ड जो होती क्यूब में परकास की गति होती है के नेश्ट कुछ नहीं में गैर दिप्त वस्तौ एक उधारन है जो गैर दिप्त लूमिनियग जो ऑप्जेक्ट होते हैं उनका एक उदारन हमें बताना है, तो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा, चांद या फिर मून, चांद जो होता है, यह गैर दीप्त वस्तु का उदारन के अंतरगते आता है, बलकि जो और जो ओप्संस होते हैं, वो दीप्त वस्तु का एक उदारन के अंतरगते आते हैं, अगला प्रशन है हमारा इसमें, सोडियम का रासाइनिक परतीक है, जो सोडियम जो होता है, उसका केमिकल जो सिंबल है वो हमें बताना है, तो सोडियम का रासाइनिक परतीक होता है, वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा, एने, क्या हो जाएगा, एने होता है, वो सोडियम का कार्वर्थ जो बनाएगा है इसको बनाया गया ह॥ ग्रमानुर्थ इति परानु कर्मांग पर आधारित होती है अगले टेखते हैं इसमें परकीरियान में उस्मा बीना माढ़्य के संचारित होती है तो तो कौन सी परकीरें आती है जिसमें उसमा बिना किसी मध्यृम के संचारित होती है तो और को झाले समके निमल में से कौन सा पदार्ट द्हातु है तो चार option में से बताना है कि कौन सा जो पदार्थ है, वो एक metal है, तो वो कौन सा हो जाएगा, तो वो हो जाएगा इनमें से चांदी जो होता है, ये एक metal होता है, और सबसे जो सुचालक दात्तू जो होती है, वो भी चांदी ही होती है, ये आप याद रखेंगे, अगला question को मैं वह कितनी ओरति की द्वनी है वह सुन सकते हैं यह हमें बताना है तो वह जाएगा 20-9 रिदार्ष से लेकर 20 किलो हटर्ष तक तो प्रसन नम्र आए है वह इसका क्रेक्ट एंसर हो जाएगा 20-8 नम्र इसके बीच की जो ऑरति की द्वनी जो होती है वह सामानय माना को जो कान होते हैं इनको सुनाई दे सकती है सबसे सबसे कठोर हाड़ सबसे कठोर कोशटेंश हो जाएगा फ्यूंज हीनों सबसे कठोर हाड़ सफने हे वो कूण सå हो जाएगा तो दैमेंट्ट होता है और most से जय बक пойंग है तो चारों जो अफिसन है इनमें आले दिये गए हैं तो हम्हों में से हमें इन्थों अफिर स्वे करेंद div ओफिर एक या फिर जय एक की अभल है तो कों सा हो जाएगा को जाएगा वह जाएगा साइक हो इसीड घ कहा जाता है तो वह प्रक्रिया जिसमें पदार्थों में इलेक्ट्रों की वर्धी होती है तो वह प्रक्रिया को कहा जाता है क्या कहा जाता है उसको कहा जाता है अब चैन है वह बोला जाता है जिस प्रक्रिया में पदार्थों में इलेक्ट्रों की क्या होती है वरधी होती है जो होता है उसका क्रियातमक समुर्ण है किसका हो जाए गए यह हो जाएगा कारवोउक्स्लीक एसीडjah क्रियातमक समुर्ण होता है इनके में एक लेंज की सकती वन डर है तो उस लेंज की फोकस दूरी बताईए एक लेंज है उसके सय सक्जाटी देगी है वह स empirical हमें दी गई है तो आपREE आइसे हम सुत्र होता है फोकसदूरी सु में एक भीड़ाइब ways out तो Zar हो जाएगा शोव शेंटिमीटर है वह इसकी focus दूरी हो जाएगी कि अगला कुशित नहीं किसी वस्तु को उपर से गिराने के दोरान उसका वजन रहता है कोई वस्तु है अगर ऊपर से घिराते हैं तो दोरान उसका वजन होता है तो वह कितना रहता है वो कितना रहता है यह हमें बताना है तो उसका जो वेट होता है वो हमेशा सुन्या ही रहता है जीरो ही रहता है तो उस नमबर A है वो इसका correct answer हो जाएगा अगले question को देखते हैं अगला question हमारे इसमें किसी वस्तु पर थोड़े समय के लिए कार्य करने वाले बल को कहा जाता है तो किसी वस्तु पर कोई जो बल होता है वो थोड़े समय के लिए लगाया जाता है तो उस बल को क्या कहा जाता है short period के लिए एक अगर हम उस पर force है वो active करते हैं तो उसको क्या कहा जाता है तो वो कहलाता है वो आवेग कहलाता है impulse है वो कहलाता है किसी वस्तूपर अगर हम थोड़े समय के लिए कोई कारिय करते है तो उस बल को हम आवेग कहते हैं अगला कुछन है इसमें वाइमनली दवाव मापने के उपकरण का नाम है जो वाइमनली दवाव है जो होता है एटमोस्फियर प्रेसर जो होता है उसको मापने के लिए कौन से उपकरण का उपयोग किया जाता है जिसका नाम क्या है तो वह हो जाएगा बैरो मिटर बैरो मिट को होता है उसका प्रियोग हम वाइमनल या दुवाब मापने के लिए प्रियोग करते हैं तो इस नमबर ए है वो इसका क्रेक्ट एंसर हो जाएगा तो डे फ्रेंस ये थे आज के हमारे 20 most important questions आसा करते हैं आपको वीडियो पसंद आये अगर वीडियो पसंद आये तो प्लीज वीडियो को लाइक करें कमेंट करें दोस्तों में शेयर जरूर करें अगर चैनल पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि आग यू